साथियों, एक छोटा सा हमारा डिसीजन होता है, छोटी सी हमारी आदत होती है जिससे किसी भी चीज़ के लाभ को हम बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तुलसी के पौधे, तुलसी के पत्ते हम यूज़ करते हैं बहुत बार अपनी चाय में, अपने भोजन में और भी बहुत सारे पकवानों में। और कई बार तो क्या कहते हैं लोग कि सर तुलसी का पौधा तो यूज़ कर रहे हैं हम कई साल से, पर ठीक है चल रहा है। लेकिन आपको पता है क्या, आपका एक छोटा सा डिसीजन, एक छोटी सी सावधानी तुलसी के पौधे के जो पत्ते होते हैं, उनके जो औषधि गुण होते हैं, उनको दस गुना बढ़ा सकती है। आइए शेयर करते हैं जिससे कि आपको मिले भरपूर फायदा तुलसी के पत्तों का और साथ-साथ उन पौधों का भी जिनका इस्तेमाल आप करते हैं अपने भोजन में आमतौर पर। साथियों, कहते हैं कि शुक्रगुजार होना भी एक आदत है और आदत डालो thank you बोलने की, धन्यवाद बोलने की, शुक्रिया करने की, जहां कर पाओ। जब आप किसी के लिए थैंकफुल होते हैं ना, तो साथियों आपके ऊपर जो ऊर्जा होती है, पॉजिटिव एनर्जी आपके ऊपर बरसती है, आती नहीं है, बरसती है। साथियों, जब हम तुलसी का पौधा या उसके पत्ते को कहीं से तोड़ते हैं तो वो किस तरह से तोड़ें जिससे कि उससे जो है हमें भरपूर ऊर्जा मिले और मिले उससे पूरा लाभ जिस उद्देश्य से हम उसके पत्तों को तोड़ रहे हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj और आज बात कर रहा हूं मैं तुलसी के पौधों से दस गुना लाभ लेने की। कुछ बातें छोटी-छोटी होती हैं जिनको अपने आप पल्ले बांध लें, शायद आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा काम आएंगी। सबसे पहले जब तुलसी का पत्ता आप तोड़ते हैं, ध्यान करें कि पहली बात तो आपको नहा धोकर ही तुलसी का पत्ता तोड़ना चाहिए। गंदे शरीर से जो है, जैसे आप टॉयलेट गए हैं या कहीं भी बाहर गए थे, कैसे भी सोए थे, भगवान जाने, उन हाथों से पत्ते को ना तोड़ें तो ज़्यादा अच्छा है, पहली बात। दूसरी बात, तुलसी का पत्ता तोड़ने से पहले थोड़ा सा उसको जल चढ़ा दें आप। और अगर आपने जल पहले चढ़ाया हुआ था या फिर बरसात का मौसम है या सर्दी का मौसम है और उसको जल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तो थोड़ा सा पानी का छींटा भी मारेंगे तो वो उसी से तुलसी प्रसन्न हो जाएगी। विष्णु जी को बहुत प्रिय है। तो आप जब तुलसी का पौधा तोड़ रहे हैं तो इसका मतलब इसके पीछे कहीं ना कहीं आपका धर्म कर्म और वो ऊर्जाएं भी आ रही हैं जिनसे आप अपने जीवन के अंदर बहुत बड़ा सुख पाते हैं। तीसरी बात, जो उसकी पूरी फुलची होती है जिसमें कि मतलब ऊपर की जो टहनी होती है जिसमें कुछ कई पत्ते होते हैं, उनको एक साथ तोड़ना चाहिए, एक एक पत्ता करके नहीं तोड़ना चाहिए कभी भी पौधे के ऊपर से। चौथी बात, जब भी आप तुलसी को तोड़ते हैं, पत्ते को तोड़ते हैं, कभी नाखून का इस्तेमाल ना करें, सीधे हाथ से तोड़ें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसा करने से क्या होता है कि जो तुलसी के अपने जो गुण होते हैं वो पूरे आपको भरपूर मात्रा में मिलते हैं। और हाँ, अगर आप तुलसी का पत्ता तोड़ते समय कुछ भी अच्छी भावना मन में लाते हैं, राम राम, विष्णु विष्णु, कृष्ण कृष्ण, जो आपके मन में आता है, कुछ अगर आपको आता है तो गायत्री मंत्र भी अपने मन ही मन के अंदर जाप कर सकते हैं। सुबह के समय तोड़ें, दोपहर ना होने दें कभी भी। अगर तुलसी का पत्ता आपको तोड़ना है, सुबह के समय नहा धोकर पानी दे करके और छींटा डाल करके, उसके बाद अगर आप इस तरह से कोई छोटा मोटा मंत्र भगवान का नाम अगर जाप करते करते तोड़ेंगे तो आपको बताएं, तुलसी के पौधे के उसके जो पत्ते होते हैं उसके गुणों के अंदर दस गुणा उसके अंदर वृद्धि होती है। और जिस पर्पज़ से आप तोड़ रहे हैं, आप देखिए आपको थोड़े ही दिन में उसमें बहुत बड़ा चमत्कार दिखाई देगा कि अब जो है ये तुलसी के पत्तों में आपको सुगंध अच्छी आएगी, टेस्ट उसमें आपको अच्छा आएगा और साथ साथ जो है अगर स्वास्थ्य के लिए ले रहे हैं तो स्वास्थ्य में आपके इम्प्रूवमेंट बहुत तेज़ी से आएगा। ये आसानी से फील कर सकते हैं आप। यही है इसका एक बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट। दूसरी बात ध्यान करेंगे साथियों, अंधेरा जब हो जाए, शाम हो जाए, रात होनी शुरू हो जाए तो रात के समय जो है तुलसी आराम करती है, सोने का समय होता है जैसे हमारा होता है, इसके पत्ते को कभी ना तोड़ें। मौसम जब खराब हो उस समय पर भी कभी तुलसी के पौधे को ना तोड़ें। दूसरी बात, उसके तुलसी के पौधे के आसपास भी सफाई रखनी ज़रूरी है। वहाँ पर कोई भी गंदी चीज़ हो तो बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी क्रिएट करती है। और मैंने आपको बताया था कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो तुलसी के आसपास नहीं होने चाहिए, मैंने थोड़े दिन पहले आपसे शेयर किया था। साथ में छोटी छोटी बातें होती हैं, अगर आप इसको अपने लाइफ के अंदर अपनाएंगे, इसको यूज़ करेंगे तो आपको इसका बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। खाने पीने में अमृत बन जाता है। बहुत सी औषधियाँ ऐसी होती हैं जिसमें कि तुलसी का पौधे का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उसमें बहुत अच्छा अपना कमाल दिखाती हैं, क्योंकि इसके अंदर होता है मरकरी, जो कि दुनिया का सबसे ज़्यादा हैवी एलिमेंट होता है। काली तुलसी को श्यामा तुलसी कहते हैं, उसके जो गुणधर्म होते हैं रामा तुलसी से थोड़ा सा ज़्यादा होते हैं। वैसे हर तुलसी बहुत अच्छी होती है। लोग हमसे पूछते हैं सर कौन सी तुलसी ना लगाएं, एक बन तुलसी होती है जो कि जंगल में अपने आप पैदा हो जाती है, उसको घर में नहीं लगाना चाहिए। मुझे लगता है छोटे से वीडियो में मैंने आपको भरपूर ज्ञान दे दिया जो मुझे था। ऐसे ही होते हैं मेरे वीडियोस और ऐसा ही है मेरा चैनल। अगर आपने पहली बार देखा है तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलना, और हाँ अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलना और शेयर कर देना अपने सोशल मीडिया पर, ताकि सभी का उतना ही भला हो जितना भला आपका होता है। साथियों, अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करूंगा, नया टॉपिक लेकर आऊँगा और ऐसी उसके अंदर जो है आपको नई नई अच्छी बातें बताऊंगा जिसका पता होना आप सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तब तक के लिए दें आप मुझे विदा। नमस्कार।